यहां पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सबसे सांदार ट्रैक्टर हिंदुस्तान 60 के बारे में इसके आपको performance यहाप और क्या देखने को मिलेगी engine की specification के साथ हम बात करेंगे on road कीमत और EMI क्या है और कितनी कम down payment करके आप इस वाले ट्रैक्टर को घर लेकर जा सकते हैं आठ आपको मिलते है forward gear दो आपको मिलते reverse gear इसके हम बात करेंगे maximum forward speed के बारे में तो वह 32.3 km पर आरकी maximum आपको reverse speed यहाँ पर देखने को मिल जाती है 13.9 km पर आरकी इसमें आपको all immersed brake देखने को मिल जाती है power steering आपको देखने को मिलेगा fuel tank आपको मिल जाती है 50 liter के इसकी weight है करीबन 2325 kg wheelbase आपको मिलती है 200 mm की इस tractor की लंबाई है 3560 mm की चौड़ाई है 1,995 mm की इसकी ground clearance के हम बात करेंगे 610 mm की आपको देखने को मिलती है lifting capacity आपको मिलती है 16 kg की two wheel drive आपको देखने को मिलेगे सामने आपको मिलेंगे 716 के टायर पीछे आपको मिलेंगे 16920 के warranty के हम हम बात करेंगे अक्सर हमें देखने को मिल जाती है 2,000 घंटे या फिर आपको दो साल के warranty इसमें offer की जा रही है इस वाले ट्रैक्टर के एक showroom कीमत के हम बात करेंगे वह आपको लगभग से देखने को मिलेगे UPBH जरकन में 7,40,000 रूपाई से लेकर 7,90,000 रूपाई के अं इंदुस्तान 60 के आपको लगभग 100 रूपाई कीमत आपको चल रही है 8,05,000 रूपाई से लेकर 8,20,000 रूपाई के अंदर ही दोस्तो आपकी राज में 100% है के बतला हो सकते हैं टैक्सेस और जो है रेइस्टेशन के फीस अलग लग होती है फिर भी आप यहां से एक अंदा तो इसके हिसाब से आपको लोड अमांट लेना पड़ेगा 6,05,000 रूपाई का साड़े साट परसेंट ब्याजदर अगर है कि फरनेस कंपनी की जिसमें दोस्तों आपको बदला देखने को मिलती है वैरी करती है साड़े साथ से लेकर 11,12% की बीच में लेकिन हमारे किसान भ महिने आपको देने पड़ेंगे 10,400 रूपाई 7 सल की हम बात करेंगे मंथली की स्ताप की बनेगी 9,200 रूपाई की अगर आप अपने EMI का और भी कम करना चाहते हैं तो आपको डॉन पेमेंट अमांट को बढ़ाना पड़ेगा तो आप अगर करते हैं 3,00,000 रूपे तक की हम बात करेंगे 7,700 रूपे आपकी मंथली की स्तियां पर बन रही है तो आपको काफी सांदार कीमत में देखने को मिलती है इंदुस्तान 60 वाल इटरेक्टर तो आपको परफॉर्मेंस कैसी लगी है कीमत आपको कैसे लगी है उसके हिसाब से जरूर से आप कमेंट करिएगा